तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा ढूंडता है तू किसका सहारा भारतमा कितलिक विभुतियो समग्र मानव जातने पथदर्शक बनी छे तेवी विभुतियो माना कभी सहे एक छे अध्यात्मना क्षित्रमा अत्मग्नान ए शिकर छे आने परम्तत्वनी परक प्रतीती प्रत्यक्षिकरन ए मुकाम छे कभीर कहे छे हदे छांडी बेहद गया किया सुन्नी असनान मुनी जन महलन पावई तहान किया विश्राम कभीर साहिबना जन्वा अने जहाती विशे विवाद कायम ठयो छे कभीर जीनी जहाती विशे लोकोए एमना देहावसान पचीपां विवाद चालू राख्यो छे जहां कभीर जी पोतेज कहे छे जहां कभीरा बंदगी तहां पाप पुन्य नहीं छोती जहां बंदगी नुक्षित्र छे जहां परम्तक्त्व साथे एकात्मक ठवानी वाद छे त्या कोई पुन्यके छुता छुती के जहात पांतना बेदभाव ने विवादने स्थान जन थी जाती विशे छुता छुती विशे प्राक्रुत चन लड़ता रहे छे परन्तु जिम्ने ये प्राक्रुत जनना लोक्नी हड लांगी ती दी छे आने अनन्त अनाध्य बेहदमा विहरे छे तेने प्राक्रुत जनना मतमतांतर साथे कशी नित्वत होती नथी तेथीज कबिर साहेब अटला मतमतांतर पची नथी हिंदू नथी मुस्लिम नथी कोई जातना के वर्णना गंगा सती ये पन एज कईू होतू जाती ने पाती नहीं हरी ना देशमां कबिर साहेब ना उपदेश ने ग्रहन करी ने कितलाक लोको तेमने राम ना साधक मानता तो कितलाक तेने अलख ना आराधक मानता कभिर साहेब तो राम केशव अने गोविन ने पन रटे छे अने अलखनी ज्यां सेवा करे छे त्यां जईने ते ठहरे छे पोतानी पंक्ति माज कभिर साहेब गायूं निसी अंधारी आरी मीटी गई वागे अनहद तूर ज्यां अग्नान अंधकार खटम थाई गयो छे ए अनहद नादनो प्रदेश छे क्या लक्ष अलक्ष ना भिदभाव बड़ी जाई छे कभिर साहेब लोकोत्तर थाई ने बेहद ना लोकमा पहुँचा छे तेथी कभिर नी वाणी मा तेमनी समक्ष बेस्ता लोकों नी वाणी रही होए परन्तु पोते तो अनेक सूर्य ना जेवो प्रकाश जगमक्त होए अने जा अनहद नी तूरी बाजे छे एवा प्रदेश मा निवस्या हता तेमने जे तत्वनों पर्चो करे होतो तेनों वर्णन तेवो करे छे जाके मुह माथा नहीं नहीं रूपक रूप पहुप वासथाई पातला एसा तन अनूप कभिर साहिब ए त्रण बाबतो सहजरिते आपनने समझावे एक साकार मा निराकार औने निराकार मा साकार ने उलखवाने समझवानू ग्णान बिजूं बधा वेदनू ग्णान, ग्रंथोनू ग्णान, परं तत्व हरी प्रत्य प्रीत जोडवा माँटे छे आने त्री जू, प्रभूने नामे त्यागी थावूं सहलूं छे, पन पोतानू अस्तित्तो मिटावी समर पन करवूं, आने दास थाई जवूं अगरूं छे, आ त्रण मुद्दानू ग्नान ज़ ग्नान छे, जमा पहलू, रहस्यनों भेद जणवो, बीजू, प्रभू प्रत्ये प्रीत जोडवी, अने त्री जू, अहम त्यागी ने स्व समर पन करवूं। जीवन थोड़ू अने क्षण भंगूर छे, कोई थी साथे कई लईशकातू नथी, अने अहंकरना भार्थीच दूबी मराई छे, ए वाद तेवो खूप सरलताथी कहे छे। कभिल जी कहे छे, अध्यात्मगनान जीवन छे, सनातन तत्वने जान्यावीना पोँची जनवलाई तेटला पथारा करे, और तेमा थी कोई स्थूल वस्तू राय होई के रंक, ते साथे लईजे शक्तो नथी। बिजू, विवेक दुष्टिती जीवन वेहवार करवो छोईये। आने त्री जू, जीवन रूप नाव एक तो जरजरीत छे, तेने चलावनार वृत्तियो कूडी छे, तेनो भवसागर तरवानो इरादो नथी, तेना अहंकारना भार्ती बुडी जवाई छे, पन पारु नथी, नश्वर्ता माती बहार निकली शाष्वत्म आविशकातो नथी, आविभारेकं ग्नाननी वाटो सामन्य जन्माते सरलने सुलब करी, कबिर साहिब प्रस्तुत बनी गया। कबिर साहिब ना बोधनो सहज सार, अने तत्वग्नान सभर्तेना चरित्रेनी दोत्तक छे आ साखियो, उँचे कुल क्या जन्मिया, जे करणी उँचना होई, सोवन कलस सुरे भर्यो साधू निंद्या सोई, उँचे कुल मा जन्मियो ते थी शूतरू, उँची करणी होवी कबिर साहिब तोचना अने वड़ी चेक तड़े टिना बनने भक्तों ने एक साथे जोड़ी शके जे, ते थी तो कबिर साहिब न थी मारा, न थी तमारा, पन कबिर साहिब छे केवल बंडगी ना तू ही सागे है तू ही किनारा, रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा ओलता है तो किसका सहारा प्लता है तो किसका सहारा थीपक्तों 5र में